हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका गेट इट क्लियर चैनल पर। दोस्तों, आपके HP POLICE CONSTABLE भर्ती पे लेटेस्ट अपडेट आई है, तो आइए हम जल्दी से जान लेते हैं। देखो दोस्तों, यहाँ पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बताया है कि हिमाचल प्रदेश की जो कांस्टेबल भर्ती होने वाली थी पुलिस में, उसकी लिखित परीक्षा को रद्द कर दिया गया है और इस माह के अंत तक जो है ये फिर से परीक्षा करवाई जाएगी। तो गाइज़, यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो आपकी परीक्षा करवाई गई थी वो 27 मार्च को इसकी लिखित परीक्षा करवाई गई थी और पेपर लीक होने के कारण परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। मेंशन भी किया हुआ है कि जो लीक करने वाले आरोपी हैं वो हरियाणा और दिल्ली से हैं और तीनों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गाइस, यहाँ पर उन्होंने बोल के रखा है कि देखो ऐसा क्या हुआ कि आपका रिटन एग्जामिनेशन हुआ, फिर आपका रिजल्ट आया, फिर डॉक्यूमेंट प्रोसेस के दौरान इस परीक्षा को, आपकी भर्ती को रद्द करना पड़ा। तो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि जो पेपर लीक की जाँच थी के लिए एसआईटी टीम का गठन किया गया था, ठीक है गाइस। तो वहीं पर ही उन्होंने कुछ कैंडिडेट्स को पकड़ा हुआ है कि उन्होंने जो है वो चीटिंग की हुई है इस पेपर में। अब देखते हैं कि वो पकड़े कैसे गए। तो उन्होंने नीचे मेंशन किया है कि 10वीं कक्षा में 50% से कम और भर्ती परीक्षा में पाए 90 में से 70 अंक। तो गाइज, यही यहाँ पर ही उन लोगों को थोड़ा सा उनके ऊपर शक हुआ और जिस कारण उनसे थोड़ी बहुत पूछताछ की गई और उसी दौरान वो सारे तीनों युवक जो हैं वो पकड़े गए। तो गाइज़, यहाँ पर वो बोल रहे हैं कि 5 अप्रैल को लिखित परीक्षा का परिणाम निकलने के बाद पास हुए अभ्यर्थियों को इवैल्यूएशन के लिए बुलाया गया था और इसके बाद नियुक्ति होनी थी। दस्तावेजों की जाँच के दौरान जो आपके एसपी कांगड़ा है उन्होंने बताया कि 3 युवाओं पर शक हुआ। 3 युवाओं के 90 में से 70 अंक थे, लेकिन 10वीं की कक्षा में 50% भी नहीं थे। तो एसपी ने तीनों युवाओं से अलग-अलग कड़ी पूछताछ की और पूछताछ के दौरान ही वो युवक फंस गए। उन्होंने बताया कि परीक्षा से पहले उन्हें 6 से 8 लाख रुपए देकर जो थे वो टाइप प्रश्नों के उत्तर मिल गए थे और बस उन्हें उत्तर रटने को कहा गया था। तो गाइस देखो, यहाँ पर इस तरह से पेपर में गड़बड़ हुई थी। तो गाइस, आपने अपनी तैयारी जो है वो कर लेनी है फिर से, क्योंकि पेपर जो है वो इसी माह में बोल रहे हैं कि एंड में आएगा। तो all the very very best और आप अच्छे से अपनी तैयारी जारी रखें। Thank you.